आप में से पीछे वाले वीडियो को जिन्होंने भी लाइक किया है, कमेंट किया है और शेयर किया है, उन सभी का तहे दिल से शुक्रिया। बाकी आज की इस वीडियो को भी आपने एंड तक जरूर देखना है। तो आप में से किसी ने स्काउट का नाम सुना है? मैं बताता हूँ, मैंने ना इसके अंदर राज्य पुरस्कार प्राप्त किया हुआ है, मतलब कि राज्य स्तर का जो सर्टिफिकेट है ना वो मैंने प्राप्त किया है। और इस सर्टिफिकेट की एक सबसे खासियत ये होती है कि हमारे जो वर्तमान के जो राज्यपाल होते हैं ना, वो खुद अपने हाथों से इसमें ना साइन करके देते हैं। देख सकते हो कि इसकी कितनी अहमियत होती है। और एक स्काउट गाइड ही थी जिसने मुझे अकेले चलना सिखाया, और इस YouTube channel को शुरू करने के पीछे भी ना कहीं ना कहीं स्काउट एंड गाइड का ही बहुत बड़ा रोल है। चलो फिर आपको ना एक छोटी सी कहानी सुनाते हैं और उस कहानी के माध्यम से आपको बताते हैं कि इस YouTube channel पे किस प्रकार की वीडियो आया करेंगी। तो कहानी थोड़ी सी पुरानी है, एट्थ क्लास की। आओ इधर बैठ के सुनाते हैं आपको। बहुत ही मस्त बैकग्राउंड हमें मिल चुका है। तो मैं बता रहा था कि कहानी थोड़ी सी पुरानी है, मतलब एट्थ क्लास में था जब मैं, और मुझे आज भी याद है कि हम ना पंजाबी वाले सर बैठे थे और हम पार्क में बैठे थे, और मेरे घुटने पे एक छोटी सी फन सी थी जिसके कारण मैं ऐसे ऐसे लंगड़ा लंगड़ा के चलता था। तो सर बैठे थे, सर ने बोला कि आपको ना कहीं पे घुमा के लेके आते हैं। तो सभी ने सुना कि हाँ घुमा के लेके आते हैं, तो सबके चेहरे पे से रौनक छा गई। लेकिन सर ने बोला कि स्काउट के ना कैंपिंग है, तो हमने सोचा कि ये स्काउट की कैंपिंग क्या होती है। तो हम सोचा कि चलो सर ठीक है फिर हम चलते हैं। तो सर ने बोला कि अपना सामान रेडी कर लो। हमने बोला सामान क्या रेडी करना है, कपड़े तो डालने हैं बैग के अंदर। लेकिन सर ने बोला नहीं, स्काउट की कैंपिंग है तो आपको ना आटा, दाल, चावल, चकला, बेलन, हालांकि रहने के लिए तंबू भी आपको वहाँ पे खुद का ही लेके जाना पड़ेगा। तो हमने फिर सारी प्लानिंग की, क्योंकि मज़ा आने वाला था ना, कुछ नया था। तो सर ने ना जितना जितना मतलब सामान की लिस्ट बना दी और हमने वो सारा सामान इकट्ठा कर लिया। कोई अपने घर से आटा लेके आया, कोई दाल, कोई चावल, कोई चकला, कोई बेलन। और हालांकि मैं अपने घर से एक चकला लेके गया था, ठीक है, और सारा सामान हम लेके चले गए। चंदूरा वाली गांव, उस गांव का नाम आज भी हमें याद है। गवर्नमेंट स्कूल में हमारी कैंपिंग हुई थी। कैंपिंग के अंदर क्या होता था ना कि बच्चों को ना सारा सामान खुद को ही करना था, कपड़े खुद धोना, खाना खुद बनाना और सुबह जल्दी उठना। ऐसे सोच सकते हो कि आर्मी की जो ट्रेनिंग होती है ना, उसका बेसिक जो होता है ना वो हमें वहाँ पे सिखाया जाता था कि मतलब कि खुद पे सेल्फ डिपेंडेंट रहे कि आप क्या चीज़ें एक्सप्लोर कर सकते हो, ये सारी की सारी चीज़ें वहाँ पे थी। तो दो दिन तो हमारे वहाँ पे सफलतापूर्वक गुजर गए, लेकिन तीसरे दिन शाम को ना थोड़े थोड़े बादल हो गए आसमान के अंदर, और भगवान ने भी सोच रखा था कि इन बच्चों को ना फुल एडवेंचर दिखा के ही घर भेजना है इन एट्थ क्लास के बच्चों को। तो भैया यही हुआ, हम शाम को सोए, सोने के बाद थोड़ी थोड़ी बरसात आई। बरसात आने पर हमारे साथ जो सर गए थे उन्होंने बोला कि ऐसे करो अपना अंदर लेट जाओ, क्योंकि वहाँ पे हॉल था, हॉल के अंदर स्कूल के अंदर हमें अंदर लेटा दिया। हमारा तंबू वैसा का वैसे ही था, सामान हम अंदर ले आए थे।
और आधी रात को मेरे को सपने में ऐसे बिजलियां कड़कती हुई दिखाई दे रही हैं, जोर जोर से बारिश आती हुई दिखाई दे रही है। सुबह उठ के यही हुआ, हमने देखा कि हमारा तंबू कैसा है, तो तंबू के अंदर घुटनों घुटनों तक पानी आ गया था। तंबू को देख देख के हमें आए हंसी कि उसके अंदर जो बांस होता है ना बीच वाला, वो ऐसे मुड़ गया था। एक तो हमें ये बुरा लगे कि यार ये बहुत गलत हुआ, हमारा तंबू ख़राब हो गया। एक हमें देख देख के हंसी आए और उसके अंदर ना दो तीन बच्चों के तो बैग ऐसे पानी में तैर रहे थे। ये तो हमारा फर्स्ट कैंपिंग थी, इसके अंदर बहुत और भी बहुत ज़्यादा एडवेंचर किए। अगर पूरी कहानी सुनाने बैठ गए तो मेरे को पता है कि सारा दिन ना यहीं पे चला जाएगा मेरा। तो यहाँ पे मतलब कि दस दिन की कैंपिंग थी। दस दिन की कैंपिंग के बाद में हम अपने गाँव मतलब अपने वापस स्कूल में आ गए थे और वही सेम जो हमारा रूटीन था वो चलने लग गया। और उसके बाद में ना जो जिला स्तरीय परेड होती है पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी पे, उसमें भी हमने स्काउट एंड गाइड की तरफ से हिस्सा लिया। उसकी भी हमारी कैंपिंग थी जो कि हमारे हनुमानगढ़ जिले के अंदर ही थी। हनुमानगढ़ के बाद में 2012 के अंदर हमारी कैंपिंग थी बीकानेर, और बीकानेर कैंपिंग जो थी वो स्टेट लेवल की थी, जिसके अंदर हमें राज्य पुरस्कार जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया था वो मिला था। लेकिन इतना एडवेंचर वहाँ पे हमने किया कि बस पूछो ही मत। उसी पे अगर मैं अपने बताने लग गया ना कि ये हमने यहाँ ये किया, यहाँ ये किया, तो भी ना ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। लेकिन उसमें से एक चीज़ है, हमने एक ऐसी गिलहरी देखी थी जिसमें हम ऐसे सामान देते थे, मतलब खाने की चीज़ें, और वो यहाँ से आके और लेके चली जाती थी, मतलब हाथ से लेके चली जाती थी। और ये बीकानेर की कोई धर्मशाला थी, वहाँ पर था। तो ये बहुत ज़्यादा एडवेंचर किए और यहीं से ना मेरे मन में कहीं ना कहीं बैठ गया कि मुझे भी ना ट्रैवल करना है, लेकिन वो ना हो नहीं पाया क्योंकि इलेवेंथ और ट्वेल्थ हमारी कैंपिंग कहीं पे थी नहीं। और उसके बाद में हम चले गए कॉलेज में, और कॉलेज तो वैसे मैंने प्राइवेट किया है, और कॉलेज करते करते मैंने तीन हज़ार रुपये प्रति महीना की कंप्यूटर टीचिंग की जॉब की थी। और इसी जॉब ने बाकी सारी चीज़ों से मेरा ध्यान हटा के ना कंप्यूटर तक ही सीमित कर दिया था। हालांकि कंप्यूटर में मेरा इंटरेस्ट भी था और इससे जुड़ी हुई मेरी एक और स्टोरी भी है कि मतलब कि मैंने किस किस प्रकार से चीज़ें की है, तो वो सारी की सारी स्टोरी कभी फिर कभी बताएंगे। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं ट्रैवल की। तो हमारी जो कंप्यूटर की जॉब थी ना, ये तीन से चार साल, मतलब कि जो हमारा कॉलेज का पीरियड होता है ना, उतने टाइम तक चला था। और उसके बाद में दो हज़ार उन्नीस आया। दो हज़ार उन्नीस में हमने सोचा कि यार मुझे ना अब तो ट्रैवल करना है, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मेरे पास तो कुछ पैसे ही नहीं है। तो फिर मैंने सोचा कि चलो एक साल ना पैसे जोड़ते हैं, पैसे जोड़े, लेकिन फिर क्या हुआ, फिर दो हज़ार बीस में आ गया लॉकडाउन। और लॉकडाउन से क्या हुआ, लॉकडाउन पहला लॉकडाउन, फिर दो हज़ार इक्कीस में दूसरा लॉकडाउन। ऐसे करते करते अभी मैं यहाँ पे बैठ के ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, ऐसे ही टाइम निकलता जा रहा है। लेकिन अब हमने सोच लिया है कि हम करेंगे ट्रैवल। और कहाँ का ट्रैवल, पूरा का पूरा राजस्थान। जी हाँ, मैंने सोच लिया है। अब ये कैसे होगा ट्रैवल अब मेरे को नहीं पता, लेकिन मैंने खुद को ना एक बहाना दे दिया है, क्योंकि मैं एक ऐसा इंसान हूँ ना जो कि अगर बिल्कुल फ्री रहता है ना तो मेरे को ना आवाज़ सी आने लग जाती है और मेरे से कुछ होता नहीं, मेरे से मतलब फ्री रहा ही नहीं जाता। तो मैंने सोचा कि हम पूरा Rajasthan travel करेंगे और आपको साथ लेके ट्रैवल करेंगे, मतलब कि पूरे राजस्थान की वीडियो बनाएंगे और उसे अपलोड करेंगे यूट्यूब पे। ये है मेरा अभी का डिसीजन और मैंने सोच लिया है मुझे घूमना है पूरा राजस्थान। और इस सीरीज़ का नाम रहने वाला है म्हारो रंगीलो राजस्थान। तो देखो सा, आपको राजस्थान में घूमनो है तो हमारे इस चैनल ने सब्सक्राइब करना पड़सी, ठीक है, और बेल आइकन जरूर दबा दिया। और बाकी अभी हम हैं इंदिरा गांधी नहर पे, और इस इंदिरा गांधी नहर से भी ना हमारी बहुत सारी यादें जुड़ी हुई हैं। ये जब खाली होती है तो यहाँ पे हम आके फुटबॉल खेलती हैं, बैडमिंटन खेलते हैं। और इस यूट्यूब चैनल पे भी ना जब ये खाली होगी ना उसकी एक वीडियो स्पेशल आने वाली ही है। तो आपको पता चल गया है कि मुझे ट्रैवल करना है पूरा का पूरा राजस्थान, और ये भी आपको पता चल गया कि मुझे नहीं पता कि मैं कैसे करने वाला हूँ, लेकिन मैंने सोच लिया है कि मुझे करना है, ठीक है। और आप मेरे साथ रहोगे। इस वीडियो को लाइक कर दो भी और शेयर कर दो। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में और आपको बताने वाला हूँ कि मैं राजस्थान ट्रैवल कहाँ से शुरू करने वाला हूँ। Thank you so much.